आज हम बात करने वाले हैं 9 cryptocurrency exchanges के बारे में जो अभी जनवरी मंथ के अंदर है ना, अगर आप देखेंगे 2 महीने यहाँ पे हुए हैं और जनवरी मंथ में 9 cryptocurrency exchanges इंडिया में बैन हो गए थे। सबसे पहले एप्पल ऐप स्टोर से रिमूव हुए, उसके बाद गूगल प्ले स्टोर से भी हो गए और वेबसाइट भी बंद हो गई, टोटल बैन। और कल आपने देखा, आपने अभी रिसेंटली देखा कि बायबिट के को भी बैन कर दिया गया एप्पल के ऐप स्टोर से। मतलब इंडियन, इंडियन यूज़र्स जो हैं एप्पल के, वो अब बायबिट को यूज़ नहीं कर सकते, उसको भी रिमूव कर दिया गया। लेकिन आज हम बात करेंगे, एक तरफ बायबिट एप्पल ऐप स्टोर से रिमूव हुआ है तो क्या गूगल प्ले स्टोर से भी रिमूव हो सकता है, क्या बायबिट भी टेंथ नंबर का एक्सचेंज हो सकता है जो उन 9 के साथ इंक्लूड हो सकता है टोटल बैन के अंदर। तो आज हम ये भी बात करेंगे और आज हम ये भी बात करेंगे कि इसी बीच एक खुशखबरी भी आ रही है। एक तरफ एक एक्सचेंज एप्पल के ऐप स्टोर से रिमूव होती है और दूसरी तरफ उन 9 crypto एक्सचेंजेस में से एक एक्सचेंज की वापसी की खबर आती है। हमने कहा था कि 9 exchanges आपको पता है एफआईयू से रजिस्टर नहीं थे। जो इंडियन लॉज हैं, जो इंडियन रेगुलेशंस, इंडियन लॉज के अकॉर्डिंग इन एक्सचेंजेस को चलना पड़ेगा और एफआईयू से रजिस्टर करना पड़ेगा। तो 2 महीने बीत गए लेकिन किसी एक्सचेंज ने कोई कदम उठाया नहीं इंडियन यूज़र्स के लिए। ओकेक्स ने अभी रिसेंटली बाय बाय कह दिया इंडिया को, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हुई हैं एक्सचेंजेस के वर्ल्ड के अंदर और इंडिया में बहुत सारी चीज़ें हुई हैं पिछले 2-3 दिन के अंदर। सबसे पहला ओकेक्स ने बाय बाय कह दिया, बायबिट को एप्पल के ऐप स्टोर से रिमूव कर दिया गया और दूसरी तरफ, तीसरी तरफ कूकॉइन की खबर आती है। जो कूकॉइन पहले ही बैन हो गया था 9 exchanges के साथ, लेकिन कूकॉइन फर्स्ट एक्सचेंज बन चुका है जो एफआईयू से रजिस्टर हो चुका है। जी हाँ, हमने आपको कहा था ये एक्सचेंजेस एक ही सूरत में वापस आ सकती हैं और वो सूरत है इन एक्सचेंजेस का एफआईयू से रजिस्ट्रेशन। जी हाँ, एफआईयू से रजिस्ट्रेशन बहुत ज़रूरी है। तो क्या एक उम्मीद की किरण यहाँ पे जग रही है और क्या सारी एक्सचेंजेस वापस आने वाली है? देखो, सभी एक्सचेंजेस वापस आ सकती है, हमने ये भी कहा था, लेकिन कूकॉइन की वापसी की खबर आ चुकी है क्योंकि, क्योंकि कूकॉइन एफआईयू से रजिस्टर हो चुका है और 9 exchanges में से पहला ऐसा एक्सचेंज बना है जो इंडियन लॉज के अकॉर्डिंग चलने को तैयार है और चलना पड़ेगा। अब इसके बाद बहुत सारी एक्सचेंजेस हैं। ओकेक्स ने बाय बाय कहा है, वो आपको कभी फ्यूचर में आएगी नहीं आएगी, कैसे आएगी वो बात की बात है। लेकिन और भी लिस्ट में एक्सचेंजेस थी, Binance था और अगर हम बात करें बहुत बड़ी बड़ी एक्सचेंजेस थी उस लिस्ट में, गेट आयो, मैक्सी ग्लोबल, है ना। तो उम्मीद ये है कि कूकॉइन ने ये स्टेप उठाया है इंडियन यूज़र्स के लिए, कुछ सोचा है कि इंडियन यूज़र्स तक पहुंचे वापस, तो डेफिनेटली बाकी एक्सचेंजेस भी पहुंच सकती हैं क्योंकि इंडिया की जो कम्युनिटी है, crypto कम्युनिटी है, वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी है।
तो एक्सचेंजेस कोशिश करेंगी कि बाकी एक्सचेंजेस भी एफआईयू से रजिस्टर हों, और अगर, अगर होती हैं तो Binance समेत गेट आयो जितनी भी मैक्सी ग्लोबल हैं, जितनी भी एक्सचेंजेस बैन हुई थी वो सभी एक्सचेंजेस वापस आ सकती हैं। तो एक होप, एक उम्मीद की किरण ज़रूर जगाई है कूकॉइन ने ये एफआईयू से रजिस्ट्रेशन करके, और उम्मीद है कि बायबिट बैन हुआ है तो बायबिट को भी मे भी रजिस्टर करना पड़े या जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो भी आगे जाके हल हो जाएं। लेकिन बायबिट के यूज़र्स के लिए इतना कहूँगा, थोड़ा सा आप अलर्ट रहिएगा, क्योंकि अगर एप्पल के ऐप स्टोर से रिमूव हो गया तो मे बी वेबसाइट और गूगल प्ले स्टोर से भी रिमूव हो जाए। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा और अपने फंड्स को सेफ रखिएगा, वो ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये थी एक्सचेंजेस को लेके स्टोरी जो चल रही है और आगे जो हो सकता है। इसी बीच एक खुशखबरी, उम्मीद की किरण कूकॉइन ने जगाई है वापसी की, है ना, कमिंग न्यूज़ लाके। तो आज की इस वीडियो को हम करेंगे यहीं पे एंड। अगर आप किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं, रिसर्च ज़रूर करें, वो बहुत ज़रूरी है। बिना रिसर्च के कोई crypto परचेज ना करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।